नहीं, सच में मैं जानना चाहता हूँ तुम क्या चाहते हो। सीरियसली बताओ यार, तुम क्या चाहते हो? हगना चाहते हो तो कहीं और जाके हगो ना, कोई शौक नहीं है तुम्हें हगते हुए देखने का। उनको शौक होगा जो रिएक्शन चैनल देखते होंगे। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ चोक्ड Paisa Bolta Hai मूवी के बारे में, जिसे नेटफ्लिक्स पर रिलीज़ किया गया है। सच्ची में बहुत ज़्यादा उम्मीदें थी जब ये मूवी का इसका ट्रेलर रिलीज़ हुआ था, मुझे लगा था कुछ नया ही देखने को मिलेगा, बट नहीं, समझ लो यार एक और कचरा आ गया डम यार्ड में। इसे डायरेक्ट किया है इस सदी के महान डायरेक्टर अनुराग कश्यप ने। मैंने सच में इस इंसान से इस बार उम्मीद लगा ली थी कि हाँ इस बार कुछ अच्छा कंटेंट देने वाला है, लेकिन नहीं यार, तुम कुत्ता पालो बिल्ली पालो बट वहम मत पालो। और वहम इस बात का कि अनुराग कश्यप बिना किसी प्रोपोगंडा के एंटरटेनमेंट वाली मूवी बना सकता है। इसमें कास्ट है Saiyami Kher, रोशन मैथ्यू, Amruta Subhash और Rajshri Deshpande और बाकी अन्य कलाकार। कहानी की बात करते हैं, सरिता नाम की एक औरत जो बैंक में जॉब करती है और उसका पति सुशांत जो कोई काम नहीं करता, इसलिए सारी की सारी घर की जिम्मेदारी सरिता के कंधों पर है। वो सुबह बैंक में जाती है, शाम को घर वापस आती है और घर आकर वो घर का काम भी करती है। तो ये काफ़ी टाइम से चलता आ रहा है, उसका पति कोई काम नहीं कर रहा, सरिता को ही सारा कुछ संभालना पड़ रहा है। इन सबसे वो इरिटेट हो चुके हैं। उसकी आर्थिक हालत भी बहुत ज़्यादा ख़राब है, मतलब पैसे वो दो दो रुपए का हिसाब तक वो रख रही है, पाँच रुपए कहाँ दिए, दो रुपए किससे लेने, इन सब तक का वो हिसाब रख रही है। तो एक आदमी जो सरिता के ऊपर वाले माले में रहता है, वो उसके पास पैसों का भंडार है। वो उन पैसों को छुपाने के लिए, जाहिर सी बात है वो ब्लैक मनी है, उन पैसों को छुपाने के लिए वो बाथरूम में जो जहाँ से गंदा पानी निकलता है उस पाइप में वो उन पैसों को एक पॉलिथीन में डाल के वहाँ पे छुपा रहा है। ओए टीटू, जरा अपने बाथरूम में जाके चेक करियो कहीं अपने पास भी ऐसे पैसे निकल जाएं। यार कई दिन हो गए यार, कच्छा नहीं बदला तो कच्छा नया ले लूँ यार। देख कच्छे जितने रुपए मिल जाएं तो। तो पाइप जाम होने के कारण वो रुपए जो हैं वो नीचे नीचे माले में आ जाते हैं और सरिता को वो रुपए मिलने स्टार्ट हो जाते हैं। सारे के सारे नोट हज़ार हज़ार के हैं। अब सरिता खुश हो जाती है कि अब तो उसकी चांदी चांदी होगी, पैसे उसको मिलने लग गए। लेकिन अब ट्विस्ट आना बाकी है और ट्विस्ट होता है नरेंद्र मोदी जी के द्वारा डिमोनेटाइजेशन करवाना। अब नोटबंदी के बाद सरिता जो है वो इतनी टेंशन में आ जाती है कि उसके रुपए कैसे बदलेंगे। फिर भी वो बैंक में जॉब करती है तो अपनी बैंक की जॉब का वो फायदा उठाकर अपने रुपए बदलवाती है। लेकिन एक दिन उसके बैंक में डाका पड़ जाता है जिसमें उसके भी रुपए चले जाते हैं। तो फिर सरिता के घर में एक्साइज और पुलिस वाले आते हैं, उनको पता चलता है कि यहाँ से रुपए जा रहे हैं, कहीं ना कहीं से यहीं से कोई सोर्स है रुपए जाने का, यहाँ कुछ ज़्यादा ही रुपए मिल रहे हैं। तो वो उसके घर पे जाके पता करते हैं कि कहाँ से रुपए आ रहे हैं। तो उसका पति बताता है कि ऊपर वाले माले में कोई रहता है, वहाँ ये ऐसी नाली में से रुपए आ रहे हैं। खैर वो उसके घर पे जब छापा मारते हैं तो उनको सब चीज़ें पता चल जाती हैं। और लास्ट में सरिता और उसके हस्बैंड को टेन परसेंट इनाम भी मिलता है ब्लैक मनी पकड़े जाने के दौर, इसका जो एवरेज में जो मिलता है। बस इतनी सी कहानी है। आजकल पता नहीं लोगों को क्या शौक चढ़ा है, कचरा जो उनके दिमाग में भरा हुआ है वो कचरा दिखाने का, और जो लोग इस कचरे को देख रहे हैं सच में यार उनका दिमाग भी कचरा होता जा रहा है। थोड़ा सा ध्यान लगाकर सोचो कि इस मूवी में इंटरेस्टिंग क्या था या फिर एंटरटेनिंग क्या था। इतनी ज़्यादा स्लो मूवी है कि बीच बीच में मुझे पानी अपने मुंह में मारना पड़ रहा था ताकि मैं नींद आ जाए मुझे। मैं इसके मेकर्स को यही कहना चाहूँगा, अगर तुम लोगों को कोई प्रोपोगंडा चलाना ही है तो 10 से 15 मिनट की कोई वीडियो बनाओ, उसे यूट्यूब पे अपलोड कर दो। क्यों दो दो घंटे की इतनी लंबी मूवी बनाकर लोगों को इरिटेट कर रहे हो यार? ओए टीटू, ये जरा सब्सक्रिप्शन का पता कर यार, ये नेटफ्लिक्स वाले सब्सक्रिप्शन का रुपए वापस दे रहे हैं या नहीं दे रहे? इतना बकवास देखने के लिए रुपए खर्च नहीं किए थे। सच में इतने टाइम से नेटफ्लिक्स इंडिया, खासकर नेटफ्लिक्स इंडिया पर ऐसी कोई मूवी या सीरीज रिलीज नहीं हुई जिसे देखकर यार अंदर से ही एक आवाज़ आए, हाँ यार इसे देखकर सच में मज़ा आ गया। इतनी बकवास, इतनी वाहियात सड़ी हुई सीरीज मूवीज आती जा रही है, दिमाग का कचरा कर दिया इन मूवीज और सीरीज ने। कभी ये लोग रेजिडेंट इविल की कॉपी बना देंगे, कभी इनके दिमाग में जो कचरा चल रहा है उसके ऊपर मूवी बना देंगे। इस मूवी को देखने के बाद इसके ऊपर मैंने दो पंक्तियां लिखी हैं, जरा गौर फरमाइएगा। टीटू बैकग्राउंड में साउंड लगा यार। कुछ लोग गवर्नमेंट को गाली देकर नाम कमा रहे हैं, कुछ लोग गवर्नमेंट को गाली देकर नाम कमा रहे हैं, ये वही लोग हैं जो जहर देकर संत बनने का ढोंग कर रहे हैं। अब देखो मेरे कहने से तुम लोग ये तो है नहीं कि मूवी छोड़ दोगे, बेशक तुम देखोगे और तुम देखोगे यार तुम्हें खुद पता चलेगा यार इस मूवी में कुछ नहीं था, दो घंटे तुम लोगों ने बर्बाद कर दिए। खैर जिन लोगों ने अपने दो घंटे बर्बाद कर दिए हैं वो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, अपना दुख दर्द बयां कर सकते हैं। मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूँगा three out of ten star. बाकी अगर किसी ने मूवी देखी है जिन्होंने अपने बर्बाद किया या फिर जिनको अच्छी भी लगी है बाई चांस बदकिस्मती से, पता नहीं वो क्या सोच कर कौन सा अपने माइंड सेट लेकर वो इस मूवी को देखते हैं। खैर जिनको भी जैसी लगी है वो नीचे कमेंट बॉक्स में अपने विचार प्रकट कर सकते हैं। बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।